लो आगे राजु भाईया इस लोग ना रुपए देखते एकदम बदल जाते मैं पर केस जासाब को देता हूं दस हजार रुपए जैसे गड़ी रखता हूं दस हजार के कहने लगते ने और बढ़ाओ बे और बढ़ाओ 15,000 बीश हजार दो बड़ी बहस हो जाती है लेकिन ये बहस तो मेरी उनके बंग पूरे की पूरे पैसे में ज़सा हाब को पहुंचाता हू। मै जालस में एक रुपे की लिएगरा फिरी करता हू। मैं तो जबर्दस इमांदार चल रही हूं। सर, किसी गभी केस को जीतने के लिए सबसे एहन चीज क्या होती है। सबसे हम चीज होती है जी पक्ष का मजबूत होना किस पक्ष का अरे बावली आर्थिक पक्ष आर्थिक पक्ष का है आपके नजर में सबसे अच्छा लॉयर कौन है भई जो अच्छा लायर होता है वह अच्छा लॉयर होता है दोस्तो आज हमारे साथ है हमारे देश के एक ऐसे जेलर जिनकी कैद से आज तक कोई भी कैदी भागा नहीं आईए करते हैं उसे कुछ बाची स्वागत है आपका जेलर साब हमें बताई है कि आपकी जेल में सुरक्षा का कैसा इंतिजाम सर आप कहते हैं कि आपके कैदी को बाहर से जानकरी उनको जिन में ही मिल जाती है वो कैसे हमने हर कैदी के रूम में लैपटाप, मोबाइल, टेली वीजन, इंटरनेट की विवस्ता की है और अगर कभी इंटरनेट फेल हो जाए तो वाइफाई भी है एक दम हाइफाई है सर आप कहते हैं कि आपकी जेल से आज तक कोई भी कैदी भागा नहीं है वो कैसे कैदीयों को भागने की आविशक्ता क्या है कैदी मुझसे पूछ के बाहर जाते हैं और काम तमाम करके वापस लौटाते हैं वह समय के बड़े पाबंद है हम ने ये भी सुना है कि आप बड़े कैदियों की बहुत अच्छे से से शेवा करते हैं यह जितने बड़े-बड़े अपराधी है, यह हमारे भविष्य के मंत्री है, आज दुनिया जानती है, जितने मंत्री हमारे देश में, इस में से बहुत सारे पहले घोर अपराधी थे, अगर मैंने उनकी उस जमाने में सेवाना की होती, तो आज मैं मेवा कैसे खाता, मैं तो परबाद हो जाता, बम बम भोले दोस्तों, आज हमारे साथ हैं हमारे देश के फेमस क्रिकेटर Mr. Free Sanji आईए करते हैं उनसे कुछ बाची Welcome to our show, Sir Sir, पिछली बार विकेट लेने के बाद आपने पाँच मिनिट तक ग्राउंड में डांस किया इसकी कोई खास वजा एक तो मुझे विकेट लेने के खुशी थी और आपको तो पता है कि ऐसी खुशी मुझे साल में एक दोबारी मिलती है और दूसरा मैं पूरी दुनिया को अपना डांस का टैलेंट दिखा रहा था ताकि टीवी के किसी भी रिल्टी शो में मैं अपना करियर बना सकूँ आपने कहा कि हरभजन ने आपको प्रीती के कारण थपड मारा ये बात कुछ समझ नहीं आई एक्चली वो हमारी स्ट्रेटीजी थी मैंने ये नोट किया कि प्रीती सारे प्लेयर को हॉक कर रही है गळो लगा रही है सिर्फ मुझे चोडके बहजी का थपड खाने के बात मैं जोड़-चोर से रोने लगा प्रीती भागते भागते आई उसनिमुझे गले लगा लिया दो घंटे तक मैं उसके गले लगा रहा अब मैं सोच रहा हूं कि शेनवान से भी थपड़ खा लूँ वो क्यों? शिल्पा भागती भागती आएगी मुझे गले लगाएगी सर हमने सुना है मिस्टर मुकेश आपको खरीदना चाहते थे मगर आप तो बहुत ही कोशली बॉलर है कोशली नहीं हूँ मैं मेहंगा बहुत हूँ पूरी दुनिया जानती है कि मैं एक एक ओवर में 25-25-30-30 रन तो यूँ ही दे देता हूँ मैं डांस करूँ यार आज हमारे साथ हैं हवालदार पांडू रंग जादव आये करते हैं उन्चे कुछ बातचीत स्वागत है आपका नशकर में तो जादव जी बताये कि आप पुलिस में कैसे भरती हुए क्या बोलने का मेडम किसका तो बद्दुआ मेरे उपर है कोई तो मेरे को पुलिस खाते में धक्का मार रहे एक दिन क्या हो गया मेरे बाब दो पैक मार के आया पहले उसने मेरे को दो मा का गाली दिया बात में क्या बोलता है तेरे उपर पड़ाई में मेरा 3,00,000 रुपया खर्चा हुआ है मेरे को 3,00,000 हुरुपया कograf का से भी वापसर मन्गता है वह भी एक बरस में, मैं इस उच्छा मैं क्या करेगा, किधर जाब करेगा, इतना income किधर होईगा, बस, पुलिस में बढ़ती होगे, आपने समाझ को नया क्या दिया? अरे बहुत दिया समाज को, फिर मैं बरस कैंसिल किया, साल कैंसिल किया, महिना कैंसिल किया, दिन कैंसिल किया, फक्त चालू किया, हप्ता अपरादियों को पकड़ने के लिए कुट्टों की सर्विस चुरू की गई थी, वो बंद क्यों हो गई, क्या हुआ था? यह कुट्टे लोग का बहुत तकलिफ है अरे बाबा मुंबई में किधर डाका पड़ता है चोरी होती है मर्डर होता है तो मैं कुट्टा लेकर जाता था कि सूंगने का अपराधी को पकड़ के बताने का वह ऐसा सूंगते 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 आता था पुलिस टेशन हम के देखा तो मेरा अवरत मेरा पॉकेट से पाईसा निकालती थी मैं ताब और तोड़ उसको पकड़ लें और चल पॉलिस टेशन चोरी करती है क्या उसने मेरे पाकेट से पचास रुपे निकाल के मेरो को दिया और क्या बोलती है बात आगे काई को बढ़ता है इद्रिच म कर तो क्या आपने पचास रुपे ले लिये फिर मां छोड़ेंगा क्या पूरा सो रुपिय लिया क्रश्व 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 क्रश्व